हेलो दोस्तों सागत है आपका हमारे यटूब चैनल पर तो गाइस आज के सोड़ा में हम आपको बताने वाले हैं बलुटूथ आटोमेटेक डिसकनेक्ट प्रॉलम के बारे में कि गाइस जब भी आप किसी भी डिवाइस से कनेक्ट करते हैं अपने आप ही बंद हो जाता है डिसकनेक्ट हो जाता है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो गाइस क्या करना है सबसे पहले आपको अपने सेटिंग्स में जाना है और यहाँ पर जाने के बाद आपको अगर आपके फोन में सर्च वाला उप्सन रहेगा तो इस पर क्लिक करके आपको टाइप करना है आप जैसे आप अप टाइप करेंगे तो अप लिस्ट और अप मेनेजमेंट नब की सेटिंग मिल जाएगी वह सकता है आपके फोन में नीचे कहीं पर हो तो जहां कहीं भी हो आपको वहाँ पर जाना है और किलिक कर देना है अगर आपके phone में इस परकार की setting नहीं मिल लई है searchable option नहीं है तो फिर आपको setting में जाना है और अब आपको खोजना पड़ेगा app management, app manager जहाँ पर setting में सभी apps रते हैंगा इस आपको वहाँ पर जाना है वहाँ पर जाने एक बाद देखे app list पर उपर क्लिक करना है इस परकार का देखिए होगा सभी app आजाएंगे अब आपको उपर की side दो dot पर क्लिक करना है दो बिंदू पर फिर आपको source system पर क्लिक कर देना है जैसे क्लिक करेंगे अब यहाँ अगर search bar रहेगा तो यहाँ आप Bluetooth टाइप कर देना Bluetooth यहाँ पर आ जाएगा अगर टाइप करने वाला नहीं है तो फिर आपको आना है B पर Bluetooth मिल जाएगा इस पर क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद storage usage पर क्लिक करना है यहाँ से करना है clear case फिर clear data और ok कर देना है ओके करने के बाद आपको आना है simply bike बैक आने के बाद देखिए आप अपने बुल्तूत को एक बार चालो करके चेक करना की सही हुआ है की नहीं अगर फिर भी सही नहीं होगा तो फिर आपको क्या करना है अपने mobile को एक बार restart या reboot कर देना है अपने power button को दबा के रखेंगे तो यहाँ पर आपको देखिए restart या reboot का option मिल जाएगा इस भी आप click कर देना जैसे ही click कर देंगे problem का solution हो जाएगा आपका बुल्तूत disconnect नहीं होगा अपने आप तो इस तरीके से आप इसे सही कर सकते हैंगा तो आज क्यों बस्तिना ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए थैंक्यू है वे नाइस टे